बिस्मिल्लाहिर्राह्मानिर्राहीम अस्सलामु आलेकुम ये पार्ट वन है आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं कारवाने दहशत हिस्सा दोयन आवाज वातिमा शफीक मुसंदिफ मजहर कलीम पेशकर्ष बुक्षियर पाकिस्तान ओडियो लाइब्रेरी दिगर मानु महतर किताबों के लिए आप राफ्ता कर सकते हैं हमारे वाटसअप नमबर 0333-2495373 या फिर 03002919600 पे मुहम्मद अजर लतीज से मुजिस खवातीनों हजरात ये एक कम्प्लीन नावल है नावल के कुल सफ़ाद 243 हैं तो आईए सुनते हैं पार्ट नमबर एक सफ़ा नमबर एक से काफिरस्तानी सीक्रेट सर्विस का चीव शागर अपने मखसूस कमरे में बैठा एक रसाले के मुताले में मसरूफ था जब भी उसके पास कोई फोरी नावयत का काम नाव होता तो वो गैर मुल्की रसाले पढ़ने में मसरूफ हो जाता था ये उसका शुगल भी था और उसकी आदत भी रसाले पढ़ते उसने एक तवीय सांस लिया और भी रसाले को उल्टा करके मेज़ पर रख दिया उसके अंदाज से यूं महसूस हो रहा था जैसे वो पढ़ते पढ़ते ठक गया हो और चन्द लबहों के लिए जहन और आँखों को अराम देना चाता हो उसने आँखे बंद की और उच्छी नशिस्त वाली कुष्टी पर पुष्ट से सर्ट टिका दिया मगर दूसरे लबहे कमरे में कूजने वाली तेज सीटी की आवाज सुनकर वो बे एक्तियार उचल पड़ा सीटी की आवाज उसके पुष्ट पर दिवार में नस्ब इस बड़ी सी अलमारी से निकल रही थी वो तेजी से उटा और उसने के अलमारी के एक कौने में लगा हुआ बटन दबा दिया बटन दबते ही अलमारी के पट दर्मयान से खुल कर दोना अतराफ में खायब हो गए और उसने अलमारी के दर्मियानी खाने में नस्ब एक बड़े से ट्रांस्मिटर के साइड में लगे हुए बटन की तरफ हाथ बढ़ा दिया चीटी की आवाज इसी खाने से निकल रही थी अल्मारी के लंबर चौड़े खाने में वही ट्रांस्मीटर ही नस्ब था और उस पर बेशमार डायल और बटन मजूद थे ये एक इंतहाई वसी हैत अमल का ट्रांस्मीटर था जिस पर पूरी दुनिया में कहीं से भी कॉल कैच की जा सकती थी और उसे खास अमर्जंसी में ही इस्तमार किया जाता था शौगल ने साइट में लगा हुआ बटन दबाया तो ट्रांस्मीटर के सामने के रुख पर मौजूद बेशमार चोटे बड़े मुखतलिफ रंगों के बल्ब तेरी से जलने बुजने लगे और डायलों पर सुईया थिरकने लगी शौगल की नजने दरम्यार में मजूद बड़े से डायल पर जमी हुई थी और पिर जैसे ही उसकी मुखतलिफ रंगों के सुईया एक जगा इकटी हो गई शौगल के चहरे पर नाकवार से आसाच आ गए सुईया जिस हंट से हंट से पर जमा हुई थी उससे जाहिए होता था कि कॉल कापरिस्तान के जनूबी सरहदी इलाके से की जा रही है और यहां इस इस इलाके में ऐसी कोई बार शागल के जहन में ना थी जिसके लिए ये एमर्जेंसी ट्रांस्मिटर इस्तमाल किया जाता इसके लिए तो आम ट्रांस्मिटर भी इस्तमाल किया जा सकता था बहरहाल उसने एक सुर्फ रंग का बटन तबा दिया और दूसरे नम्हे ट्रांस्मिटर से निकलने वाली तेज सीदी की आवाज खमोश हो गई चन नम्हे सकूत आ रही रहा फिर ट्रांस्मिटर से एक मिन मिनाती हुई आवाज उबरी यू लग रहा था जैसे बोले वाला अंकरीब जिद्धी से महरूम होने वाला हू रण्जीत कमल बोल रहा हूँ जनाव और रंजीत कमल तुम कहां से अचानक टपक पड़े मैं शागल बोल रहा हूँ और शागल ने हैदर जटा लहजे में कहा उससे रंजीत कमल की तरफ से कॉल की बैद तरीन तवक्को भी ना थी क्योंकि रंजीत कमल जब से महादेर चकर में शामिल हुआ था उसका रावता सीक् आपके लिए एक अहम इतला है मैं महादेर चकर में जरूर शामिल हुआ हूँ लेकिन मैं जहनी तोर पर अब तक अपने आपको सेक्रियर सर्वर्स का ही एजेंट समझता हूँ और दूसी सबसे रंजीत कमल ने बड़ी इनकसाराना लहजे में जवाब दिया शुक्रिया रं जवाद दिया जनाब पकेशिया के अली इमरान का बोडिगार जोजफ इस वक्त एक और हप्षी के सार्थ सिलिसका में मजूद है दूसरा हप्षी जवाना है जिसका तालूब बैनला क्वामिक आदलों की तंदीम मास्टर कलर से है मैंनी उसकी इतला महावे देर चकर के पा तरीन पैकिंग मशीनों से उनके दिमाग खंगाले और मालूमात हासिल की और फिर इसी तरह बेहोशी के आला में वापिस होटल बेज़ दिया लेकिन इस दोरान मैंने कुछ लोगों की पूर सरा नकलो हरकत चेक कर ली जोसफ और जवाना के अगुआ के दोरान भी वो उनका ताकुब करते रहे वो टालगी जीर तक पहुँच गए फिर एक आदमी का मैं ताकुब कर रहा था वो दस मसले अफराद को लेकर बुलिट प्रूफ जीपों में सरहदी पटी में राद को पहुँच गया मैं भी उनके पीछे लगा हुआ था फिर राद को पाकेशिय की तरह से इंतहाई नीची पर वाज करते हुए इंपराट्रो पर जहाज आया और उसमें कुछ लोगों को वहां उतार दिया महाबदीन जगर का हरी चंद अपने साथिय समेथ पहले ही वहां मुझूद था वो शायर जोजफ और जवाना से मालूमात की बिना पर वहां पहुँचे थे उनके दर्मियां खौफनाक जंग हुई और हरी चंद को उन्होंने काबू कर लिया बाकी साथी मारे गए उन में दो तीन ही बच के निकल सके क्योंके जोजफ और जवाना का ताकूब करने वाली पार्टी के अफराद पुछ से उन पर तूट पड़े थे फिर वो सब जीपों पर सवार होकर पहारी रास्ते से निकल भागे मगर मैं ने बरवक्त इशोर दास को इतला कर दी और उसने अपने गश्टी रस्तों की मदद से उनकी नाका बंदी कर ली बहुत जबरदस छड़प होई आने वालों की एक जीप तबाह हो गई मगर उनने अजीव सालादा बहाते हुए बं मार कर इशोर दास की बाकी टीपों और आदमियों को राख के रियर में तबदील कर दिया और निकल करे फिर मैंने उनकी रहायश का चेक कर ली महावर्ती चिकर ने भी उनकी रहायश का धून निका ली और हरी जन जो पहली जड़ब में बचकर निकल सकने में काम्याब हो गया था अपने स्क्वार्ट समेथ उन पर तोट पड़ा और उन्हें बेहोश करके ले जाने में काम्याब भी हो गया और रजीत कमल ने पुरी तफसील से रपोर्ट देते हुए कहा मगर पैराशूर्ट से कूदने वाले कौन थे और उनका टक्राओ महावदीन चकर से क्यों हुआ और चौगर ने हैरत पड़े लेज़े में बूचा जनाब ये अली इमरान और उसके साथी यानि पकेशिया सेक्टर सर्विस के लोग थे और उनका निशाना लाजमी तोर पर महावदीन चकर का हेड़कौर्टर स्थाव अब वो सब महावदीन चकर के हेड़कौर्टर में है मैं जानता हूँ कि आप अली इमरान और पकेशिया सेक्टर सर्विस से मकाबले करते रहते हैं जबके इश्वर तासर उसके साथियों के लिए ये लोग नए है इस दिये मुझे खत्रा है कि जनाब हैड़कौर्टर पहुंचने के बाद कहीं ये लोग सुरत रहाल को ही न पलणते और आज शयद जानते हो कि महावリ दिन चकर आजगर पकेशिया के खिलाव एक आहम तरीन मनसूबह पर काम कर रहा है और रन्जीत कम्र ने जवाब देते हुए कहा क्या कह रहे हो महावर दिन चकर और पकेशिया के किलाव काम कर रही है मुझे तो इल्म ही नहीं है ओवर शागर के लहज़े में बेपना हैरत नमाया थी और फिर रंजीत कमल ने मुख्त सिर्थ तोड़ पर तमाम मनसूबा शागर को बता दिया ओओ ये तो बहुत खतरनाक है इमरान और उसके साथी महावरतीन चकर के बस्त के नहीं है उन्हें चाहिए था के मुझे बताते काफरिस्तान में सिर्थ मेरी जाथ है जो अली इमरान का सही तोड़ है बहर हार मुझे अपने फ्राइजने माने है इस मनसूबे की तमभाही का काफरिस्तान की शिकस्त है और मैं का फरिस्तान के साथ लफ्स शिकर्स बिर्दाश नहीं कर सकता ये बताओ कि अब मुझे क्या करना चाहिए मैं फौरी तोर पर एक्शन में आना चाहता हूँ लेकिन अगर मैंने आला हुकाम से राब्ता काइम किया तो वो इसकी इजादत ना देंगे और अगर देंगे भी तो इसमें काफी वक्त जाया हो जाएगा ओवर चामले में चैन से लहजे में कहा आप अपने साथी समय फौरी तोर पर सिलकाम पहुंच जाएं फिर यहां जैसे भी हालात होंगे आप इसी तरस का लाहर अमल इक्तियार कर सकते हैं ओवर रंजीत कमल ने तज्वीश पेश करते हुए कहा ठीक है मैं जादा से जादा दो घंटे के अंदर सिलकाम पहुंच रहा हूँ तुम मुझे कहां मिलोगे क्यूंकि मैंने महादीन चकर का हेड़कॉर्टर नहीं देखा ओवर शाकिल ने कहा आप उनली ठीन पर पहुंच जाएं मैं वहाँ रेस्टूरेंट की सामने मजूद हूँगा हेड़कॉर्टर भी वही है ओवर रंजीत कमल ने जवाब दिया ओकी ठीक है मैं दो गिंटे के अंदर अंदर अपने साथियों समेथ आ रहा हूँ ओवर एंड ओल चागिल ने कहा और पिर उसके साथ ही उसने बटन दबा कर राप्ता खत्म कर दिया राप्ता खत्म करने के बाद चागिल ने इंतहाई पूर्टी से ट्रांस्मीटर वाली अलमारी बंद की और तेरी से वो दुबारा मेस की तरफ बढ़ा उसने कुर्सी पर बैट कर मेस की दरास खोली और दरास के अंतर कोने में लगा हुआ एक बटन दबा दिया बटन दबाते ही सामने की दिवार पर लगी हुई एक स्क्रीन जिन मिलाने लगी और पिर चन लबहों के बास स्क्रीन रोशन हो गई उस पर एक नजवान की तस्वीर उबढ़ाई लेस बास नजवान के लब हिले और कमड़े में एक महदमाना आवाज पहुझ जो थी रोप चन फौरी तोर पर 20 अफराद फाइटिंग सेक्शन से तयार करो उन्हें हर रहाज से मुस्तला होना चाहिए यह अफराद ऐसे हो जो हर अजमाईश पर उतरने वाले हो उन्हें सिर्फ और सिर्फ पांच मिनट के अंदर बिलको तयार होकर जेर दाइर पोर्ट पर पहुझ जाना चाहिए मैं वहाँ मौझूद होंगा जल्दी पांच मिनट के अंदर पहुझो शागिल ने तेज लहजे में कहा जेरू एरपोर्ट बॉस क्या बाहर जा रहे हैं नोजवाई ने उल्जव लहजे में कहा हाँ परकेशिय सेक्टर सर्विस मा इम्राइन के सिर्गार में मजूद है इंतहाई खतरनाक सुदत हाल है और हमें वहाँ फौरी तोर पर पहुंचना है क्योंकि इम्राइन और इसके साथी एक शोर दास के बस के नहीं है शागिल ने तेज लहजे में जवाब देते हुए कहा सलगाम में और पकेशिय सेक्टर सर्विस मगर हमें तो उनकी आमकी इतला नहीं है नोजवान ने हैरत दा लहजे में कहा तुम बातों में बग्जाय मत करो जो मैं कहना हूँ वो करो एक मुलहक कीमती है एक एक लमा कीमती है शागिल ने गसीले लहजे में कहा ओके बॉस बीज आदमी जीरो एरपोर्ट पर पहुंच जाएंगे नोजवान ने जवाब दिया और शागिल ने बटन आफ करके मेंस की दराज बंद की और फिर तेजी से उठकर मुलहका ड्रेसिंग रोम की तरह दोरता चला गया ताके खोद भी एरपोर्ट जाने की तयारी कर सके इमरान का नाम सुनते ही उसकी रगों में पारा सा दोरने लगा था इश्वादास और गोपी राम कुर्सियों पर बैठे बड़े इतमिनान से डॉक रोम में मौजूद होने वाले जोरतार मकाबला देख रहे थे पहले बहन तो इश्वादास के चेहरे पर जुन जलार के असान नमाया हुए जब हरी चन बवजूद कोशिश के इमरान को ट्रैप ट्रैप न कर सका और पिर जब इमरान ने हरी चन को पेरों पर उच्छाल कर उनके सामने मौजूद शीशे पर दे मारा तो इश्वादास कुछ से की शिद्द से चीख उठा हरी चन ये क्या हो रहा है इश्वादास के लेंचे में शदीद घूसा था मगर दूसरे लम्हे हरी चन जब इमरान को डौच देने में कामयाम हो गया तो इश्वादास के चेहरा भी एक्तिया खुल उठा और हरी चन ने डाच दे कर इमरान के पहलों में सबर्दस जब लगाई थी और हरी चन जब की शिद्द से चार कदम पीछे लड़क खडाता चला गया उसी लम्हे हरी चन ने उचल कर इमरान के सीने पर टकर मानी चाही मगर इम्रान ने उसकी गर्दन पकड़ी और साथ ही नीचे बैटकर दोनों टांगों से हरी चंद के पेट पर जर्ब लगाई और हरी चंद फिजाव में कला बाजी खा गया हरी चंद के हल्क से चीट से निकली इसी लमें इम्रान ने हरी चंद के जिस्म को उठा कर दिवार के साथ खड़े हुए मसला अपराद पर देह मारा देव रैकल और भारी बरकम हरी चंद को इस तरह कींद की तरह फिजाव में उचलतर दे कर इश्वर दास की आंके हैरत से खुली की खुली रह गई और फिर इश्वर दास ने अजीब हो गरी मंज़र देखा कि इम्रान उचल कर हरी चंद और नीचे गिरा गिरे हुए मसला अपराद पर खुदा और फिर दीनों उचने की कोशिश करते हुए मसला अपराद धका लगने से लड़ खड़ाते हुए एक बार फिर गिरता चले गए इस वर दास ने बिजली की सी तेजी से इम्रान को उचते देखा और दूसरे लम्हे कमराए मशीन गर्ण की तरतराहट से गोज उठा और साथ ही उसने इन तीनों मसला अपराद के साथ साथ मशीनों के अपरेटरों को भी जमीर पर पड़कते देखा और फिर उससे पहले कि उसकी समझ में कोई बात आती जोड़ दार धमाकों ने दोनों मशीने फटती चली गई इमरान ने इन मशीनों पर फाइर खोल दिया और मशीने जोड़ तार धमाकों से फटती चली गई और साथ ही इमरान के साथ ही भी खुद बखुद आज़ाद हो गए ओ, ओ, ही क्या हो गया इश्वर दास ने बुरी तरह कुछी से उचल कर खड़े होते हुए कहा और दूसरे लम्हे उसने जपट के शीशे से नीचे लगा हुआ एक बड़ा सा हेंडल कीच दिया हेंडल कीचते ही डार्क लूम का फर्ष दरमयान से दो गुरिसों में तक्सीम होकर साइड की दिवारां से जा लगा और इमरान और दूस के साथी लाशों समेज नीचे जागी रहे फर्ष द्लम्हा बार खुट पर खुट बराबर हो गया लेकिन अब फर्ष खाली था और फर्ष बराबर होते ही ईशों दास तेरी से कमरे के दर्वाजे की तरह भागा दर्वाजे से बाहर राधारी में बेता हाचा भागता हुआ वो अपने खास कमरे की तरह बढ़ता चला गया गोपी राम भी इस वक पीछे था राधारी में मुझूद मसला आदमी अपने चीफ बाक्स बास को इस तरह बागते देखकर बखला उठे और वो भी तेज़े से उसकी पैर्वी करने लगे ईश्वरदास चन्द ही लबहों में अपने कमरे में पहुंच गया उतने कमरे में पहुंचते ही इंतहाई तेजर अफ़तारी से दिवार में नसमें एक अलमारी के पट खोले और पिर अलमारी की साइड में लगा हुआ एक चोटा सा बटन दबा दिया बटन दबते ही अलमारी के खाने तेजी से घूमें और साइडों से चिपक गए अब वहां एक दर्वाज़ा बन गया और इश्वरदास भागता हुआ इस दर्वाज़े को पार कर गया दर्वाज़े के दूसरी तरह सीड़िया नीचे जा रही थी वो दो-दो सीड़िया फ़लांगता हुआ नीचे उतरता चला गया और चन्द लम्हों बाद वो सीड़ियों के एक तताव पर मजूद एक दर्वाज़ा खौल कर दूसरी तरह चला गया यहां एक काफी बड़ा हॉल था जिसकी दिवाज़ों पर मुखतली सक्रीने नस्ब थी दर्म्यान में एक बड़े सी मेज और उसके पीछे एक उंची नशिस्त वाली कुर्सी मजूद थी हॉल की दिवारों के साल बड़ी बड़ी मशीने नस्ब थी जो चल रही थी और हर मशीन के सामने उंचे स्टूलों पर एक एक आदमी बैठा मशीन को कंट्रोल कर रहा था मेज के पीछे उंची नशिस्त वाली कुर्सी पर एक लंबा तरंगा नोजवान बैठा हुआ था इश्वरदास को इस तरह बेता हशा भाग कर कमरे में दाखिल होता देखकर नोजवान हर पड़ा कर उठ खड़ा हुआ मशीना के सामने बैटे हुए ओप्रेटर भी उचर कर खड़े हो गए ये दर असल हेड़कॉर्टर का में अपरेशन रोम था और यहां से पूरे हेड़कॉर्टर के हिफाज़ती निजाम को कंट्रोल किया जाता था और इश्वरदास शाज़ो नादिरी इदर का रोख करता था लेकिन जाहिर है इस अंदाज में वांगता हुआ कभी ना आया था इसलिए वह सब हैरत से शिद्दत से बुद्पने खड़े रहे जमनादास मुजरुमों को मैंने डाक रोम के नीचे पहने वाले रोम में भैंक दिया है तुम फोरण गिर्ड में बेहोश कर देने वाली गैस चला दो और अर्जन सिंग को कॉल करके हुकम दो कि वो अपने आज़ियों समेथ टांगली जील को गिर ले जैसे ही ये बेहोशी के आला में वहां पहुंचे उन पर फायर कोल दिये और उन्ही किसी भी खीमत पर जिन्दा जील से बाहर ना निकलने दे इश्वन दास ने कुर्शी के सामने खड़े हुई नाजवान जन्ना दास से मखातिब होकर तेज लहजे में कहा और नाजवान ने चीख कर एक मशीन के आगे के आपरेटर को यही रुकम तोरा दिया आपरेटर ने तेजी से मशीन के मुखतली बटन दबा दिये और मशीन के उबर लगी हुई सक्रीन डोशन हो गई सक्रीन पर एक बड़ी सी गिट लाइन का अंदर रून मंज़र नज़र आने लगा अपरेटर ने तेजी से मशीन पर लगा हुआ एक हैंडल घुमाना शिरू कर दिया और सक्रीन पर तेजी से मंज़र बदलने लगा गर के मुक्तलिफ हिस्से तेजी से सक्रीम पर उबड़ते और मिटते चले जा रहे थे और पिर अचानक ऑपरेटर ने हाथ हैंडल से उठा लिया क्यूंकि सक्रीम पर धबे से डूपते तेज तीर तेरते नजर आ रहे थे इसी लंगे ऑपरेटर ने इंतहाई फूती से मशीन के पेंदे में लगे हुए एक सुराख रंग के एक सुर्फ रंग के हैंडल को नीचे की तरह दबाया और मशीन के मरकज में लगे हुए बड़े से डायल पर सुर्फ रंग की सुई तेजी से मुटते सनद से क्रास करती दाएं तरह बढ़ती चली गई जब सुई एक सुख रंग के हिंसे पर पहुंची तो अपरेटर ने हैंडल दुबारा उपर कर दिया और सुई आहिस्ता आहिस्ता वापिस अपनी पहनी जगह पर पहुंच गई उसके साथ ही ऑपरेटर ने सक्रीन भी आउफ कर दी काम हो गया बॉस ऑपरेटर ने मुर कर दोबारा मौत बाना रहेजे में कहा और इसी नम्हे जमनादास निरी के मेस के किनारे पर लगा हुआ एक बटन दबा दिया दूसरे नम्हे दिवार के दर्म्यान में उपर लगी हुई एक बड़ी से सक्रीन रोशन हो गई और इस पर एक बड़ी-बड़ी मुझा माले सिक नौजवान के तस्वीर उबरी अर्जन सिंग फोरान अपना ग्रूप लेकर टांगली जीर पर पहुंच जाओ मुझ्रिमों को गेडर में फैंक दो और बेहोश कर दिया गया है फैंक कर बेहोश कर दिया गया है वो टांगली जीर में निकलेंगे तुमने उन्हें टांगली जीर में ही हला कर देना है कोई आदमी जीर से जिन्दा बाहर नहीं निकाना चाहिए ये चीख वास का हुकम है जमनादास ने इंतहाई कर्फ लाजिय में कहा कितने आदमी है अर्जन सिंग के आवास कुंची दस ग्यारा अफराद हैं उनकी मोटियां उडा दो चाहे इसके लिए तुम्हें पूरी जीरी क्यों ना उडानी पड़े जमनादास की बजाए इस बार इश्वर दास ने चीखते हुए कहा ओके बोस आफिकर ना करें अर्जन सिंग के मादमाना आवास सुनाई दी और सुनो उनके तुब्रे पानी से निकाल कर मेरे सामने ले आना होश राज रहना ये लोग बेहर खतरनाक है निकलने ना पाए इश्वर दास ने कर लहजे में कहा आप बेवे कर रहें बास ये बेहोश भी ना भी होते तब भी अर्जन सिंग से बच कर ना निकल सकते हो अब तो मस्कला ही कोई नहीं है अर्जन सिंग ने जवाब दिया ओके और सुनो तुम जम्ना दास हर लिहाज से और शिया रहना जब तक सब लोग हलाख न हो जाए इश्वर दास ने मुतमे लहजे में कहा और वो तेजी से दर्वाजे वापिस दर्वाजे पर चला गया अब उसके चार में खासा इत्मिना नमाये था फरच के अचानक हटने से इमरान उसके तमाम साथी सादर समान समें गहराई में गिरते चले गए मगर ये गहराई कुछ ज़्यदा साबित ना हुई और चन्द लमों के बार जो उतार चुपाकों से वो सब पाने में गिरते चले गए पाने की गहराई और इसकी रफ़तार खासी थी इसलिए वो सब पहले तो पाने में टूपते चले गए लेकिन बिर्फोरन ही उनने अपने आपको संभाद लिया सब लोग दिवारों के साथ हो जाए इमरान ने सता पर आते ही चीख कर कहा और खुब भी तेजी से साइट की तरफ बहता हुआ एक दिवार से चिमट गया इस तरहां कमले के फर्फ पर पढ़ी हुई लोगे की पंजे जो उनके साथ ही नीचे गिरी थी पाने से आगे बढ़ती चली गए और वो उनके तकरा कर जखमी होने से बच गए त्यूंकर यहां घुप अंदेरा था इसलिए चंद लंबहे तो उन्हें कुछ नजर ना आया लेकिन पिर आहिस्ता आहिस्ता उनकी आंके अंधेरे की आदी होती चली गए इम्रान ने देखा कि उसके साथी दिवार से चिम्टे हुए हैं लेकिन उनकी गड़ने पानी से बाहर नजर आ रही थी जबके लाशें और पंजें पानी के बहाओं के साथ बैती हुए आगे बढ़ चुके थी दिवारा के साथ साथ आगे बढ़ते चले जाओ मगर इंतहाई तेजी से यहां से रिली गैस है इम्रान ने कहा और पिर खुद भी तेजी से पानी के बहाओं के रुख दिवार के साथ साथ आगे बढ़ता चला गया गड़ खासा बढ़ा था और वसी था इसलिए यहां मजूद गैस अगर थी भी तो खासी हलकी थी कुछ दे बाद वो आगे बढ़ते बढ़ते ही अक्तम ठिटक कर रह गए क्यों के गर्ण में उनके सामने तेजी रोशनी उसकी दिवार से फोट पड़ी लेकिन यह रोशनी किसके आगे थी और फिर रोशनी भी बहाओं के रुख के असाल आगे बढ़ते चले गई काफी आगे जाकर रोशनी थम गई इस जगा जहां रोशनी पाय रही थी इश्वर दास के आदमियों की लाशे पानी में तोपती उचलती बही जा रही थी एक लभे के लिए रोशनी थमी रही पिर अचानक आएप हो गई और गटर में एक बार फिर अंधेरा चाग गया इसलिब में आगे अगे बारान को बहोश कर देने वाली गयास की अचानक भू मैसूस हुई गटर में बहोश कर देने वाली गयास बहétais कि जा रही है सांस बन करके पानी के अंदर हो जाओ और नीचे ही नीचे आगे बढ़ो हर मुम्किन तेजी से इमरान ने गैस की बू सूंगते ही चीप कर कहा मगर इमरान चाहब पानी बेहर गंदा है अचानक नारान के आवास जनाए दी गंदा पानी मौट से अफसल है इमरान ने कहा और खुद भी पानी के अंदर चला गया अब चलने की बजह वो पानी के अंदर ही अंदर इंतहाई तेज रफतारी से बैता हुआ आगे बढ़ता चला गया जब उसका सांस बंद होने लगा तो वो तुबारा पानी के सता पर आया मगर बाहर आते ही खुशी से उसकी एक आंख चमट उठी क्यूंकर सामदे रोशनी का चोड़ा सा हाला नजर आ रहा था गतर खंता मोह रहा था और उसका बैरूनी धाना था इमरान एक तुवी सांस लिया और पिर पीछे मुड कर देखा पानी से बाहर निकल चुके थे यहां चूंकर बैरूनी धाने से तादा हवा अंदर आ रही थी इसलिए जहां गैस का आसर ना होने के बराबर था और इमरान तेजी से पानी में तैरता हुआ धानी के करीब पहुँच गया दहाने से पानी बाहर पहली हुई जील में गिर रहा था इमरान दहानी की साइट की दिवार से चिमन गया जील के बाहर दूर दूर तक रोशनी के बलब लगे हुए थे जिनकी वज़े से विज़ा रोशन थी और इस रोशनी के तासुराथ उस दहाने से आ रहे थे इम्रान पुर्ती से पानी में कोल गया और दूसरे लम्हे उसके साथी भी पानी में कोल गए जीर बहुत वसीयो अरीच थी और उसके एक किनारे पर पानी साफ फिरने का काफी बड़ा प्लांट लगा हुआ था लेकिन वो प्लांट कटर के बिल्कुल मुख्तलिक किनारे पर था नीचे पानी में गिरते ही वो तेजी से तैरने लगे मगर इसी लम्हें उन्हें अपने से सरा फासले पर फाइरिंग की आवाज सुनाई दी और फिर इम्रान ने देख लिया कि मगरिमी और मश्रुकी किनारे पर बहुत से अपराद मशीन किनों से जीन में उतरती ही किसी चीज पर मुस्था फाइरिंग करते जा रहे हैं ये लाशों और पंजों पर फाइरिंग कर रहे हैं शुमारी साइड पर हो जा जल्दी निकलो इम्रान ने चीखर अपने साथीं से कहा और वो सब तेज़ी से शुमारी सिम्ट तैरते चले गए वो सब फाइरिंग की वज़ज़ से पानी के अंदर ही रह कर ही तैरने रगे और सिर्सांस लेने के लिए एक लम्हे के लिए सर निकालते बाहर और फिर तोड़ी देर बाद वो सुमारी सिम्ट में मजूद एक खाड़ी में पहुंच गए यहां खासा अंदेरा था किनके यहां रोशनी के बहल भी मजूद नार थे और दूस्ती सिम्ट से रोशनी के असराद भी यहां ना पढ़ रहे थी इसलिए वो सब इत्मिरान से किनारे पर चटते चले गए चैनल लमों बाद वो जब पानी से निकल का किनारे पर पहुंच गए इम्रान साहब इतर दाए तरफ यहां से नस्धी की एक जंगल है हम वहाँ आसानी से चुप धगते हैं नारान ने इम्रान से मुठाटि ओना हुए कहा और पर इम्रान के सरह लाने पर हो सतीरी से अंधेरे में ही दोड़ते हुए नरान के पीछे इस जंगल की तरह भड़ते चले गए ये जंगल दरश्र दरख्तों का एक बहुत बड़ा सखीरा था थोड़ी दे बार वो सब उस सखीरे पनुमा जंगल में पहुँचने में काम्याब हो गए अब दूर से आती हुई फाइरिंग की आवाजे बद हो गई थी उनके कपरे चूंके पानी से शराबो थे इसलिए वो चंग नम्हे वही सखीरे में ही रुके आपने तो कमाल कर दिया इमरान सहाब एक सेकेंड में ना सिर्फ इस दियो हेकल हरी चंग पर कबू पालिया बनके सिच्वेशन ही हैंडल कर दी और साथ ही उससे बदल डाला फैसल जाने बड़े मुट का दाना लहजे में कहा सिच्वेशन ना बदलता नवाब तक हमारी लाशे ही इस धील में तैरती होती इमरान ने कहा ये जगा ज़दा मैं खोर्ज नहीं है जनाब जब इन्हें एसास हो करके बड़ लाशों और लोहे की पंज़ों पर फारिंग करते हैं तो यकीन हैं उन्हें हमारी तलाश इर्दगेश के इलागे में पहल जाना है नारान ने कहा इसा तुम होना है वगर तब हमने जाना कहा है इमरान ने पूचा मैंने हिप्स मात कदम के तोर पर एक और कोटी भी हासिल कर रही है मेरे पीछे आएं नारान ने कहा और फिर नारान ने कहा और फिर वो तेज देज कदम उठाते हुए नारान के पीछे चलते हुए आंगे पढ़ते चले गए जखीरा खासा वसी और अरीस था इसलिए उन्हें जखीरे से निकलते निकलते काफी वक्त लग गया और फिर जखीरे से निकलते ही वो सब एक बड़ी सड़क पर पहुँच गए लेकिन सड़क मिलकुल सुसान पड़ी हुई थी इस हालत में टैक्सियों पर सवार होना तो उन्हें मश्बूर करने वाली बात है इसलिए पैदल ही चलना पड़ेगा इमरान ने कहा और नाटरान के निजार हिलाद दिया वो सब नाटरान के पीछे चलते हुए तीजी से सड़क पार करके सामने मौजूद एक मेदान में घुसते चले गए मेदान में लंबी लंबी घास मौजूद थी इसलिए उन्हें इत्मिनान था कि रात के वक्त इस खास में उन्हें चेक ना किया जा सकेगा मेदान पार करके वो सब धाएं तरफ मुट गए और फिर थोड़ी दूर जाके वो एक रियाशी कानूरी के एरिया में दाफिल हो गए यहां बड़ी कोठियों मौजूद थी कोठियों के दर्मियाद बड़ी सरक पर चलने की पजाए वो उनकी टंगलिया से गुजटते हुए थोड़ी देर बाद एक कोठिय के गेर पर पहुँचकर पहुच गए गेट पर ताला लगा हुआ था यह ताला नंबरों से खुलने वाला था नाट्रान ने आगे बढ़कर ताला एक लंभे में खुल डाला और फिर अचानक खुल कर वो सब अंदर दाफिल हो गए यह कोठिय काफी बड़ी थी इस स्वेफ मिल्कुल खाली पड़ी हुई थी थोड़ी ही देबाद वो सब इस कोठी के बड़े हौल में पहुँच कर खड़े हुए नाट्रान ने हौल की दिवार में नस्ब एक बड़ी सी अलमारी कोली इस अलमारी में हर साइस के मलबुसाद तंगे हुए थे मेरे खड़ाल में सबसे पहले अपने लिबास तबड़ी कर लेने चाहिए नाट्रान ने काओं और वो सबसार हिलाते हुए अलमारी में से अपने अपने साइस के मुंतखिप लिबास मुंतखिप करने में मुस्रूफ हो गए और फिर लिबास लेकर वो सब बारी-बारी मलहका दो फसक खाला में दाखिल होते गए तो प्रीबन आदे गुंटे बास सब नहाद होके लिबास तब्दील कर चुके थे और तबारा हाल में इकटे हो गए थे और फिर इससे पहले के वो सब बैट के कोई प्लैनिंग ने बनाते अचानक इन्हें कोटी के बिरूनी आहाते में बेश्मार डोड़ते हुए कदमों की आवाजे सुनाई दी वो सब बुरी तरह उचल कर खड़े होंगे कदमों की आवाजें तेजी से इमारत की तरह भड़ी चली आ रही थी दो बड़ी बड़ी बैग ने स्पेशल मिलिटरी एरपोर्ट से बाहर निकली और इंतहाई तीज रफ़तारी से टांगी जीज की तरह भड़ती चली गए उन वैगनों में शागिल और उनके भी साथी थे शागिले संगा में मजोद से ट्रेट सर्विस के इंचार्ज को कॉल करके बड़ी वैगनों का इंतजाम पहले ही कर लिया था सुगा में सेक्टर सर्विस का इंचार लीप सिंग एक भारे जिसम का नाजवान था जिसकी आंगे बजाहर मोटी मोटी सी महसूस होती थी लेकिन दरशल वो खासा होश्यार और जहीन आदमी था उसने वैगनों के साथ साथ खासी बड़ी तदाद में असलहे का बें इंतजाम कर लिया था इस वक्त सफ़ा नमबर 31 इक्तदाम वजीर होता है नौवल कारवाने दैशत हिस्सा दोईम का अगला हिस्सा पार्ट टू पे समात फर्माईए